मैं Manish स्वागत करता हूँ आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, एक वीडियो बनाया था कि 8th Pay commission जो है उसमें क्या डिमांड रखी गई है, लेकिन स्थिति थोड़ा सा घचपच हो गई है कि कितना सैलरी बढ़ेगा। किसी का 1900 ग्रेड पे है, किसी का 2800 ग्रेड पे है, किसी का बेसिक जो है वो 18000 है। तो उनके लिए कितना बढ़ेगा, कैसे निकलता है, तमाम चीज़ों के बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि आठवां पे कमीशन अगर लागू होता है 16 के बाद 26 में, यानी कि डेढ़ साल के बाद अगर लागू होता है तो कितना आपके बेसिक बढ़ने की संभावनाएँ हैं, मांग कितनी रखी गई है, दोनों में क्या अंतर है, तमाम चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे सरकारी जितने भी वैकेंसी आते हैं, रेलवे के हो या आपके रेलवे में जो बात कर रहे हैं उनके बेनिफिट के लिए तमाम चीज़ें आपको यहाँ पे मिलती रहेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए बात कर लेते हैं, चलिए पहले सब्सक्राइब कर लिए होंगे तो अब सुनना चालू कीजिए। बात कर लेते हैं कि ये मैंने लिखा है अट्ठारह हज़ार जो बेसिक है वो बढ़ के आपके सैंतीस हज़ार हो जाएंगे। कैसे निकाला जाता है और फिटमेंट जो फैक्टर है वो क्या है, उसके बाद नया बेसिक पे क्या है, जो जितने भी आपके पे कमीशन आए उसमें कितना परसेंट की सैलरी इंक्रीज हुई। आप देखेंगे कि छठा जो वेतन आयोग है उसमें ही सबसे ज़्यादा सैलरी इंक्रीज हुई। जितने भी आप वेतन आयोग देखेंगे किसी में चौदह परसेंट का इंक्रीज हुआ, लास्ट वाला जो सेवन सी जो अभी चल रहा है उसमें मात्र साढ़े चौदह या सवा चौदह, आप सवा चौदह ही मान के चल सकते हो कि परसेंट जो आपकी जो सैलरी है उसमें इंक्रीज हुई। कहने का मतलब ये है कि अगर छठा वेतन आयोग जैसा कोई यहाँ पे आपका आए आयोग, आठवां वेतन आयोग, तभी बेनिफिट होगा, नहीं तो बहुत कम ही बेनिफिट होगा जिस तरीके से दिखाया गया है। अब बात कर लेते हैं कि कैसे क्या बढ़ता है। देखिए, एक आपको मैंने रफ डायग्राम बना के समझाया है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि देखिए, अच्छा फिटमेंट फैक्टर कैसे निकालते हैं ये बाद में हम चर्चा कर लेंगे। पहले देख लेते हैं कि थर्ड वेतन आयोग में 20 परसेंट की वृद्धि हुई, सेकंड वेतन आयोग में आपके जो है वो फोर्टीन परसेंट की वृद्धि हुई, चौथे वेतन आयोग जो कि छियासी में लागू हुआ सत्ताईस परसेंट की बेसिक में वृद्धि हुई और यहाँ पे मिनिमम सैलरी सात सौ पचास रहा। फिफ्थ वेतन आयोग की बात करें जो कि छियानवे में लागू हुआ, हर दस साल के बाद आप देख रहे हैं, जिसमें कि इकतीस परसेंट की वृद्धि हुई और इसमें मिनिमम जो वेतन रखा गया वो पच्चीस सौ पचास रखा गया। उसके बाद अगर हम बात कर लें तो छठे वेतन आयोग जो कि छः में लागू हुआ और इसमें फिटमेंट फैक्टर एक आया बीच में, एक नया टर्म फिटमेंट फैक्टर, जो कि किस पे डिपेंड करता है, आपके उस समय के डीए कितने हैं और वृद्धि कितनी देनी है उस पर फिटमेंट फैक्टर है। यानी कि जितने फिटमेंट फैक्टर ये हुआ कि जितना गुना ये लिखा गया है उतना आपकी सैलरी बेसिक बढ़ जाएगी। सपोज अभी आपके उन्नीस हज़ार नौ सौ है या आपके जो है वो अट्ठाईस हज़ार समथिंग है या बत्तीस हज़ार है तो उसमें इतना से गुना कर लीजिए। अगर अठारह हज़ार है तो अठारह हज़ार में इतना से गुना कर लीजिए तो उतना आपका बेसिक हो जाएगा। तो उसके बाद सेवेंथ आप पे कमीशन जो कि सोलह में लागू हुआ, उसमें फिटमेंट फैक्टर 2.57 था। अब जो मांग की गई है आठवें वेतन आयोग में, उसमें फिटमेंट फैक्टर कितना मांग की गई है, 3.68 मांग की गई है। यानी कि इतना से आपका जो सैलरी है बेसिक, बेसिक की मैं बात कर रहा हूँ, ओवरऑल नहीं, जिसमें कि मेडिकल भी मिलते हैं, टीए भी मिलते हैं, एचआरए भी मिलते हैं, वो तो बात की बात है, वो तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, उसका अलग फार्मूला है। यानी कि सबसे चीज़ क्या होता है बेसिकली कि बेसिक कितना बढ़ेगा, बेसिक के आधार पे ही किसी का चार परसेंट है, किसी का आठ परसेंट एच आर ए है, किसी का पच्चीस परसेंट, किसी का बत्तीस परसेंट, जो भी है, महानगर में अलग है, नगर में अलग है, गांव क्षेत्र में है तो अलग है, तो वो तो बात की बात है, लेकिन बेसिक पे ही सब डिपेंड होता है। तो बेसिक आपके थ्री पॉइंट सिक्स एट से मांग की गई है कि बढ़ाया जाए। अगर थ्री पॉइंट सिक्स एट से बढ़ता है तो आपके बेसिक ही आपके छियासी छियासठ हज़ार दो सौ चालीस हो जाएंगे, जो कि मुझे नहीं लग रही है कि छियासठ हज़ार दो सौ चालीस इतना बढ़ेगा। लेकिन आप सबसे पहले फिटमेंट फैक्टर कैसे निकलता है जो देख लीजिए। अगर डी ए दो हज़ार छब्बीस में एक एग्जांपल के तौर पे डी ए छब्बीस में कितना हो जाएगा, तकरीबन चौंसठ परसेंट के अराउंड हो जाएगा, चौंसठ परसेंट। और वृद्धि जो है वो यानी कि सैलरी में कितना वृद्धि देनी है वो आपके वो डिसाइड करेगी जो ये आयोग गठित होगी वो। उसके बाद जो फिटमेंट फैक्टर निकल के आएगा, सपोज एग्जांपल के तौर पे छियासठ परसेंट उस समय डीए हो जाता है जब आपके 2026 की स्टार्टिंग होती है, चूँकि अभी ही पचास परसेंट हो गई है और एक महीने के बाद चौवन के तकरीबन चौवन पचपन हो ही जाएंगे। उसके बाद अगर सपोज पच्चीस परसेंट की वृद्धि देती है, जो कि आप देखेंगे कि छठे वेतन आयोग में चौवन परसेंट की वृद्धि है, लेकिन हम कहाँ कितना मान रहे हैं कि सपोज पच्चीस ही परसेंट वृद्धि दे, चूँकि सातवें वेतन आयोग में साढ़े सवा चौदह ही परसेंट वृद्धि दी थी और कहीं कहीं तो इकतीस भी दी है, लेकिन एवरेज के तौर पे हम लेते हैं तो एवरेज में अगर हम बात कर लेते हैं, देखिएगा यहाँ पे एवरेज कितना दिखा रहा है, जितना भी अभी तक बढ़ा है उसमें सत्ताईस परसेंट आपकी वेतन में इंक्रीमेंट दिया है। तो अगर हम पच्चीस ही परसेंट लेते हैं तो फिटमेंट फैक्टर देखिए इस तरीके से निकलता है कि सपोज छियासठ परसेंट आपका डीए है और पच्चीस परसेंट आपको इंक्रीमेंट मिल रहा है एट सी पी सी में, तो आपके जो फिटमेंट फैक्टर कितने आते हैं, टू पॉइंट जीरो एट आते हैं। लेकिन मांग कितनी की गई है, आपकी मांग की गई है थ्री पॉइंट सिक्स एट, लेकिन अगर टू पॉइंट जीरो एट ही अगर मान लेते हैं एक्चुअल में उस समय टू पॉइंट जीरो एट ही आता है, मांग के अकॉर्डिंग नहीं मिलती है चूँकि। तो यहाँ पे भी आपके जो अट्ठारह हज़ार बेसिक सैलरी है ना मिनिमम, उसमें आपको छब्बीस हज़ार मांग की गई थी, लेकिन मिला कितना अठारह हज़ार। जब सेवन्थ पे कमीशन लागू गठित हुआ था तो उस समय छब्बीस हज़ार मांग की गई थी यूनियन के द्वारा, लेकिन अट्ठारह हज़ार मिला। उसी तरीके से अभी मांग की जा रही है कितना, थ्री पॉइंट सिक्स एट, लेकिन अगर सपोज टू ही मिलता है, टू पॉइंट जीरो एट ही मिलता है जो कि एक्चुअल जैसा दिख रहा है, तो उसमें भी आपकी जो सैलरी है वो कितनी बढ़ के मिल जाएगी, वो सैंतीस हज़ार चार सौ चालीस जो कि अट्ठारह हज़ार है वो बढ़ के सैंतीस हज़ार चार सौ चालीस हो जाएगी। और सैंतीस हज़ार चार सौ चालीस एक्सपेक्टेड जो एक्चुअल है, लेकिन मांग कितनी की गई है? छियासठ हज़ार दो सौ चालीस। तो कहने का मतलब ये है कि ये मिनिमम होगा, जिनका उन्नीस हज़ार नौ सौ है उनका हो सकता है कि चालीस हज़ार स्टार्टिंग सैलरी हो जाए, स्टार्टिंग बेसिक की मैं बात कर रहा हूँ, और ओवरऑल इंसेंटिव वगैरह मिला के पचास हज़ार के अराउंड, यानी कि एवरेज जो आपके सैलरी होंगे तकरीबन जो सबसे निम्न सैलरी होंगे वो पैंतालीस हज़ार से सैंतालीस हज़ार अराउंड होंगे। और जो दस साल से नौकरी कर रहे हैं, पाँच साल से नौकरी कर रहे हैं, उनका साठ हज़ार प्लस आपके जो है वो सैलरी हो जाएंगे। तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद। चैनल पर नए हैं तो एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।